अगर आप अपनी लाइफ के हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो महात्मा बुद्ध के 10 उपदेश आपके सही रास्ते तक ले जाने में बहुत ही हेल्प करेंगे। चलिए जानते हैं उनके बारे में जो आपके जीवन बदल देंगे। दोस्तों, उनकी पहली और सबसे अच्छी बात यह है कि मनुष्य के वर्तमान ही उनके खुशी का रास्ता है। मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु क्रोध है। संदेह और शक की आदत सबसे ज़्यादा भयानक होती है। लोग तब भी इज्जत करेंगे जब आप खुद पर जीत प्राप्त करोगे। जैसे सूर्य, चंद्रमा और सत्य कभी नहीं छिपते, और यही दुनिया की सच्चाई है। लक्ष्य को पाने के लिए यात्रा अच्छी होनी चाहिए। बुराई को सिर्फ प्रेम से ही जीता जा सकता है। दोस्तों, इन बातों को यदि हम मनुष्य अमल करें और महात्मा बुद्ध के उपदेशों को हिसाब से चले तो जीवन सच में जीना आसान हो जाएगा। दूसरी बात उन्होंने ये बताई, खुश रहना है तो अच्छा सोचिए। दोस्तों, महात्मा बुद्ध ने कहा है कि जैसा हम सोचते हैं वैसा ही हम बन जाते हैं। जब मन शुद्ध होता है तब प्रसन्नता हमारे पीछा नहीं छोड़ता, जैसे कि परछाई हमारे पीछा नहीं छोड़ती। दोस्तों, महात्मा बुद्ध ने कहा है कि इंसान को हमेशा सकारात्मक बातें सोचनी चाहिए ताकि हर कठिन परिस्थितियों में आशा की किरण ढूंढ सके और अपने लाइफ में खुश रह सके। दोस्तों, सोच व्यक्ति के जीवन को बना भी सकती है और बिगाड़ भी सकती है। दोस्तों, जैसा मनुष्य सोचता है वैसा ही बनता जाता है, इसलिए हर हाल में सकारात्मक रहिए। ये गौतम बुद्ध के शुद्ध विचार और उपदेश है। तीसरी उपदेश है उनकी, मेहनत के बिना कुछ नहीं मिलता। दोस्तों, मेहनत के बिना कुछ नहीं। आलस और कमजोरी आपको बर्बादी की ओर ले जाने वाली एक छोटा सा रास्ता है, जबकि मेहनत अच्छा और खुशहाल जीवन जीने का एकमात्र तरीका। दोस्तों, हमने अक्सर देखा है मूर्ख लोग बेकार है लेकिन बड़े बड़े बातें करते हैं। वहीं बुद्धिमान लोग मेहनती हैं और अपने आगे बढ़ने के बारे में सोचते हैं। अगर आपको अपने जीवन में आगे बढ़ना है और कुछ करना है तो मेहनत करनी ही होगी। इसलिए महात्मा बुद्ध ने कहा है, मेहनत करो, मेहनत के बिना कुछ नहीं है। उनकी चौथी उपदेश है, निडर होके आगे बढ़ो। दोस्तों, दो गलतियां हैं जिससे के कारण मनुष्य सफल नहीं होता। पहला, वो जो सच का सामना नहीं कर पाता, और दूसरा वो जो सोचता है ये काम करूंगा और करता नहीं। खूब सोचता है आज जरूर करूंगा और फिर नहीं करता। दोस्तों, जो काम करने को सोचो उसे शुरू करो। शुरू में थोड़ा कठिनाई जरूर मिलेगी, लेकिन आप हार नहीं मानोगे तो आपकी मंजिल खुद अपना रास्ता देगी। और सिर्फ सोच के रुक जाओगे कि अरे मैं तो कोई काम कर ही नहीं सकता, मेरा कोई काम किया सफल ही नहीं हो सकता, तो दोस्तों आप अपने लाइफ में पीछे रह जाओगे। पहले आप शुरुआत तो करो और मेहनत करो और आगे बढ़ो। धन वैभव मेहनत से ही मिलता है। दूसरों को देखकर और अपनी मेहनत न करना और सोचना वो तो बिना मेहनत के ही आगे बढ़ गया। दोस्तों, मैं एक बात बता दूं, जिंदगी का यही नियम है, बिना मेहनत के कोई आगे नहीं बढ़ता। हम दूर खड़े होकर उसके बारे में बताते हैं, सोचते हैं, लेकिन उसके अंदर की गहराइयों को नहीं देखते। इसलिए दोस्तों, एक रोटी भी बिना मेहनत के नसीब नहीं होता, तो धन वैभव कहाँ से मिलेगी। इसलिए दोस्तों आगे बढ़िए और किसी भी काम की शुरुआत कीजिए। जिस काम को भी शुरुआत कीजिए उसे पूरा कीजिए। कामयाबी और अच्छाई आपके कदम चूमेगी। और एक बात मैं आपसे पूछूं कि आपने देखा है
महात्मा बुद्ध की सारी प्रतिमाएं, मूर्तियां इतनी हंसती हुई और नम्र क्यों हैं? दोस्तों, मैं बता दूं, क्योंकि महात्मा बुद्ध ने अपनी ज़िंदगी की सच्चाइयों को जान लिया था, ज़िंदगी में खुश रहने के रहस्यों को उजागर किया था। उन्होंने अपने में से स्वार्थ को निकाल कर रख दिया था, वर्तमान समय में जीना सीख लिया था। हमें भी उनके तरह मन को शांत रखना चाहिए और नम्र रहना चाहिए। इसके लिए उनके द्वारा बताए गए मार्ग पर चलना होगा। दोस्तों, आप महात्मा बुद्ध के बताए नियम पे चलोगे, जिंदगी जीना आसान हो जाएगी। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।